दक्षन एफ्रिका के स्टार गेन बास एरन नौर्किया आईपियल के इस सीजन में दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेल रहे हैं नौर्किया ने लगाता दूसरे साल आईपियल में सबसे तेज गेन फैक ही है नौर्किया आईपियल इतिहास में सबसे तेज गेन फैक्टने वाले गेन बास भी है आईपियल में दिल्ली कैपिटल्स के तेज गेन बास एंड्रिक नौर्किया ने अपनी रफ्तार से तहल का मचा रखा है आईपियल के पहले चरण में दिल्ली का ये तेज गेन बास खेलन इस अन्वाइजर हैदरबाद के खिलाफ नौर्किया ने अपने पहले दो आवर में सभी गेंदे 145 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से उपड़ डाली इस दोरा नौर्किया ने 151.7 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से गेंद फैक की जो IPL 2021 की सबसे तेज बॉल नौर्किया ने आईपीयल 2020 में रोजस्थान रोयल के खिलाफ 156.2 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ़तार से गेंद डाली थी हाले की राजस्थान के बल्लेबास बटलर ने चौका लगा दिया लेकिन अगली ही गेंद पर उन्होंने बटलर की गिल्लिया भी खेल दी इस गेंद की रफ़तार भी 155.4 किलो मीटर प्रती घंटा थी आईपेल के दिहास में अगर सबसे तेज की गेंद की लिस्ट पर नज़र डाले तो अब पहले तीन स्थानों पर नौर्किया का कबजा है इसके बाद चौथे नमबर पर डेल स्टेन की बारी आती है और पांचुए नमबर पर कगीसो रबारा है खास बात ये है कि ये सारे देज गेंद बास दक्षिन अफ्रीका से है